पहले दिन डेढ़ सौ पर आउट होकर हो गया था खेल, पर फिर Team India ने ऑस्ट्रेलिया को दो रन से दिया पेल।
अरे यार सिद्धू मूसेवाला यार 295 दो सौ पचानवे सच बोलेगा तो मिलू दो सौ पचानवे।
फॉर अ रीजन और 295 पर मैं ये कहना नहीं चाहता कि लेकिन ऑस्ट्रेलिया का सिद्धू मूसे वाला ही हुआ। Team India जीत चुकी है पहला टेस्ट, पर्थ में ये पहला टेस्ट और ऑप्टस स्टेडियम, इस स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया कभी कोई मैच नहीं आ रही थी।
जी।
Team India ने जिस तरीके से बैटिंग की शुरुआत करी थी पहले दिन और डेढ़ सौ रन पर ऑल आउट हुए थे, और फिर उसके बाद Team India ने जो जबरदस्त पलटवार किया है, ऑस्ट्रेलिया के भाई कंगारू तोड़ दिए इन्होंने।
हम्म। आहा <laughs> ऑस्ट्रेलिया को समझ ही नहीं आ रहा भाई ये क्या हो रहा है हमारे साथ। जब हम ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम 104 पे आउट हो सकती है तो ये लोग 400 रन से भी पार टाप गए, आउट ही नहीं होके दे रहे बंदे।
हाँ। नहीं और
विराट कोहली जो कभी चल ही नहीं रहा था, 19 की एवरेज वाला बंदा वो 100 मार रहा है।
हाँ। नहीं और मैं पैट कमिंस से पूछना चाहता हूँ, कैसा लगता है जब पूरे स्टेडियम को आप चुप करा दो तो?
हाँ।
कर दिया भाई, ऑस्ट्रेलिया का खेल हो गया है।
आ
तो किस तरीके से Team India ने पलटवार किया इस पर बात कर लेते हैं। जब Team India ने टॉस जीतकर बैटिंग करने की शुरुआत करी थी और जिस तरीके से यशस्वी जायसवाल जीरो बनाकर आउट हुए, देवदत्त पडिक्कल ने 10-20 बॉलें खेली पर फिर वो भी जीरो बनाकर आउट हुए, और फिर Team India जिस तरीके से गंदा खेल दिखाते हुए 150 रन पर ऑल आउट हुई, ऐसा लगा कि भैया ये न्यूजीलैंड से जो 3-0 से हारे हैं उसका ही कंटिन्यूएशन चल रहा है,
हम्म। हम्म। जेन्युइन। हम्म। हाँ ये कंटिन्यू में चल रहा है, कुछ ऐसा अलग नहीं हो रहा है यहाँ पे। डेढ़ सौ रन इंडिया का स्टैंडर्ड लग रहा था वो।
स्टैंडर्ड लग रहा था।
<laughs>
लेकिन फिर एक आदमी आया, the only game changer, I only believe in Jassi भाई। <laughs> जस्सी भाई best game changer Jassi भाई।
जसी भाई is the best.
और जसप्रीत बुमराह, कप्तान जसप्रीत बुमराह, सिक्स पैक एब्स वाले जसप्रीत बुमराह, बहुत टाइम बाद एक ऐसा कप्तान आया है Team India के पास जिसके सिक्स पैक एब्स हैं <laughs> टेस्ट मैच में।
विराट कोहली की, विराट कोहली के बाद रोहित शर्मा की हैं सिक्स पैक टायर, <laughs> छह टायर इकट्ठे हैं।
आ, आ, रोहित शर्मा के नहीं है, एब है उनमें। लेकिन यहां पर जसप्रीत बुमराह ने जिस तरीके की बॉलिंग करी और पहले ही दिन ऑस्ट्रेलिया को मैट पर ला पटका था, 104 पर ऑल आउट, मतलब ऑस्ट्रेलिया भी सेकंड डे पर हुई और तब ऐसा लग रहा था कि ये मैच शायद तीन दिन में ही निपट जाएगा, लेकिन फिर Team India ने जबरदस्त बैटिंग करी, 487 फॉर 6 डिक्लेयर, ये थी इंडिया का जवाब तीसरी पारी में।
हम्म शानदार यार।
और ऑस्ट्रेलिया के पास, वैसे हमें पता तो तीसरे दिन की शाम तक ही लग गया था जब ऑस्ट्रेलिया के तीन विकेट जुम्मा जुम्मा चार ओवर में निकाल दिए थे।
हाँ हाँ भाई, वो जब तीन हाँ तीन विकेट शुरुआत में ही गिर गई थी और पहले उन्होंने कहा, सोचा कि पैट कमिंस खुद आ गए, मैं ना, हाँ मैं कप्तान,
हम्म पैट का कप्तान बोले, बोले मैं हूं कप्तान, मैं मार्नस लाबुशेन को बचाऊंगा।
<laughs> मैं
तो लाबुशेन ने कहा वाह कप्तान हो तो ऐसा। पैट कमिंस भी आउट हो गया, मार्नस लाबुशेन भी आउट हो गया।
भगवान जी और मैक्स स्वीनी जो जिसका आपने इतना हो अल्लाह काट रखा था, कह रहे थे भाई पूरी टीम तीस के पार है, सिर्फ एक मैक्स स्वीनी है, पच्चीस साल का लड़का।
हाँ हाँ। एक ऐसा हीरा ढूंढ के लाए हैं सर, क्या बताऊं सर, गेम चेंजर है मैक्सवीनी।
सर तोते खोल देगा ये, मैक्सवेल से भी ऊपर है मैक्स स्वीनी।
तो मैं बस, लेकिन काफी स्वीट इनके साथ काम हो गया। जीरो पर आउट हुए अपनी दूसरी पारी में। लेकिन जिस तरीके से Team India के बॉलर्स पर, ये अब बात करनी होगी कि ये जो जीत है, इस जीत का जो सेहरा है वो Team India के बैट्समैन के सिर पर बंधेगा या Team India के बॉलर्स के सिर पर बंधेगा?
हाँ हाँ जी, मेरे हिसाब से जस्सी भाई,
जस्सी भाई only game changer, I only believe on Jasprit Bumrah.
only game changer is Jassi.
Jassi भाई एक ओनली गेम चेंजर, और जसप्रीत बुमराह ही मैन ऑफ द match भी बने।
या
पहली पारी में जसप्रीत बुमराह ने पांच विकेट लिए थे और दूसरी पारी में भी जसप्रीत बुमराह ने तीन विकेट लिए।
हम्म पांच विकेट लिए, फाइव तीन,
कितने रन देकर, कितने रन नहीं दे दिए होंगे?
कितने कितने रन देकर,
जब पूरी टीम ही जब पूरी टीम दो सौ अड़तीस पर आउट हो गई तो जसप्रीत बुमराह ने कितने ही रन दे दिए होंगे?
दो ढाई, बयालीस।
बयालीस रन देकर तीन विकेट जसप्रीत बुमराह के। तो Team India के बॉलर्स और बैट्समैन की एक बार बात कर लेते हैं। यहाँ पर पहली इनिंग में तो सारे ही बैट्समैन फेल थे।
हाँ जी, हाँ, सिवाय नीतीश रेड्डी।
नीतीश रेड्डी ने, नीतीश रेड्डी
नीतीश रेड्डी ने बचाया, मतलब डेढ़ सौ में अगर बंदा इकतालीस मार जाए तो बढ़िया बात है, और वो भी 59 बॉल्स में, ऐसा नहीं।
जी, और ऋषभ पंत ने भी, मतलब आप सोचो कि डेढ़ सौ रन की उस पारी में ऋषभ पंत का वो छक्का याद रह जाएगा जिस तरीके से उन्होंने गिरते हुए।
ऋषभ पंत, हाँ तगड़ा गिर तो कह रहे ऋषभ पंत is here,
अच्छा ऋषभ अच्छा ऋषभ पंत का कोई छक्का आपको याद नहीं होगा जिसमें वो स्टेबल खड़े हुए हों और उन्होंने ऐसा छक्का मार दिया हो कि आपको कि भाई ये क्या शॉट है ना।
हाँ यूं मार दिया ना, नहीं वो है ही नहीं।
उन, उन्होंने तो गिरना ही है, उन्होंने, उन्होंने कभी पिच के इस तरफ उस तरफ।
<laughs> हम्म
और आज मैं देख रहा था, वैसे ऋषभ पंत दूसरी पारी में स्टंप आउट हुए, लेकिन अपने पूरे करियर में वो शायद शायद दूसरी बार स्टंप आउट हुए हैं और ये बहुत बड़ा स्टैट है क्योंकि ऋषभ पंत आधी से ज्यादा बॉल तो स्पिनर को बाहर निकल कर ही मारते हैं।
हाँ जी, हाँ, more than more than fifty percent of the balls में वो आगे जाते हैं। और विराट कोहली दूसरे स्टंप माइक से बोल भी रहे थे, कह रहे आगे निकल रहा है कोई बात नहीं, जाना इसने सबसे महंगा ये आईपीएल में। <laughs> और हुआ भी भाई, सत्ताईस करोड़ रुपए में सबसे महंगे आईपीएल के प्लेयर बन गए हैं। उसके ऊपर हम पूरे दस अलग दस वीडियोस लेके आएंगे
अलग अलग उसमें हम बात करेंगे कौन सी टीम ने घटिया शॉपिंग करी, कौन सी टीम ने बढ़िया शॉपिंग करी। बहरहाल ऋषभ पंत की शॉपिंग हो चुकी है, आईपीएल की शॉपिंग हो चुकी है और मुझे लगता है कि अब Team India के प्लेयर्स के पास मौका है अगले दस दिन तक ऑस्ट्रेलिया में और अच्छी शॉपिंग करने का।
जी। हाँ बढ़िया, आप शॉपिंग करो।
पैसे आईपीएल से आ चुके हैं, पहला टेस्ट मैच आप जीत चुके हो, दूसरा टेस्ट मैच में अभी काफी टाइम है, दस बारह दिन का टाइम है, और वो भी टेस्ट मैच है एडिलेड में डे नाइट का।
हम्म हाँ जी, हम्म और यार इंडिया मेरे को तो एक बांग्लादेश के साथ याद है, एक शायद वेस्ट इंडीज के साथ,
हाँ, और वो छत्तीस ऑल आउट याद नहीं है, वो डे में ही, वो नाइट तक गया नहीं match, डे में ही काम, डे में ही काम हो गया था, तो आपको याद नहीं होगा कि वो डे नाइट टेस्ट मैच था।
और <laughs> डे डे में छत्तीस ऑल आउट हो गए। मैं उसको याद ही नहीं रखता उस मैच को, मैं भूल ही जाता हूँ। लेकिन वो हारे नहीं थे शायद, हम ड्रॉ हुआ था,
भाई भाई कैसी बातें कर रहे हो तुम?
हार गए थे।
छत्तीस पे ऑल आउट होने के बाद कौन सी टीम <laughs> ड्रॉ कर पाती है? भाई Team India ने उस मैच में पहली पारी में बढ़त हासिल करी थी, दूसरी इनिंग में छत्तीस रन पर ऑल आउट होने के बाद ऑस्ट्रेलिया ने बड़ी आसानी से शायद दो विकेट खोकर वो चेज कर दिया था।
तो हम्म हम्म दो विकेट ले ली हमने भी।
ये भी ये बड़ी टीमों की यही बात होती है सर।
<laughs> दो, ये यार हम नहीं छोड़
लेकिन यहाँ पर आज हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को धो डाला है दो रन से हार। और क्या ये जो हार है, क्योंकि जो ऑस्ट्रेलिया के जो बड़े बड़े जो एक्सपर्ट्स थे वो Team India को बिल्कुल भी रेटिंग वेटेज कुछ नहीं दे रहे थे।
हम्म हाँ।
इनफैक्ट मैच से पहले पैट कमिंस से जब पूछा गया कि कौन सी Team India का प्लेयर आप ऑस्ट्रेलिया की टीम में लेना चाहोगे, तो उन्होंने कहा कोई भी नहीं।
हाँ।
मेरे ख्याल से पैट कमिंस तुम्हें घटिया टीम का शौक हो गया है, एटीट्यूड दिखा रहा है भाई पैट कमिंस।
अच्छा एटीट्यूड दिखा रहे हो। अपने आप को आप ब्रांड समझ रहे हो, लेकिन आप ऐसे हो नहीं। देखो ऑस्ट्रेलिया वाले, आप ब्रांड जो है वो आपका जीरो होके रह गया। पहले आप पाकिस्तान से ओडीआई सीरीज हारे, उसके बाद आपकी अच्छी Team India से टेस्ट हार गई बुरे तरीके से, आपने डेढ़ सौ पे ऑल आउट किया।
हाँ। हाँ।
मुझे लग रहा है इन्होंने पहले दिन ही सोच लिया था कि भाई डेढ़ सौ आउट हो गए, अब तो हम जीत ही गए।
नहीं, और ऑस्ट्रेलिया ने जिस तरीके से घुटने टेके हैं इस मैच में, इस मैच के बाद अब ऑस्ट्रेलिया का वो वाला जो हवा था ना, देखो इन्होंने हवा बना रखा था अपने गाबा का, वो गाबा तोड़ दिया हमने, मतलब तोड़ा हमने कुछ और था पर गाबा का घमंड भी टूट गया उसके साथ साथ, ठीक है ना।
हाँ। हम्म गाबा तोड़ दी। हाँ हाँ हम उसको क्या, हम प्यार से गाबा कह रहे हैं उसको।
हाँ हाँ। अब आपने बात करी थी पर्थ आएंगे पर्थ आएंगे, और इन्होंने ना बड़ी प्लानिंग के साथ इस बार की जो सीरीज थी उसमें पहला ही मैच इन्होंने पर्थ में रखा ताकि Team India को पेस एंड बाउंस।
हाँ।
दूसरा मैच इन्होंने जानबूझ के एडिलेड में डाला डे नाइट, क्योंकि वहां पर भी पिंक बॉल के सामने ऑस्ट्रेलिया का रिकॉर्ड अच्छा है, इंडिया छत्तीस ऑल आउट हो गई थी पिछली बार।
हम्म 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 तेज तेज है अभी वो।
तीसरा मैच है फिर से गाबा ही ले जा रहे हैं होबार्ट में, तीसरा टेस्ट मैच, और उसके बाद चौथा टेस्ट मैच मेलबर्न में और पांचवा सिडनी में, वो वाले ग्राउंड जहां पर Team India अच्छा परफॉर्म करती है।
लो। हम्म कर सकती है।
तो इन्होंने ये सोचा कि पहले तीन टेस्ट मैच ऐसी जगह खिला दो कि इंडियन टीम का ना कॉन्फिडेंस तोड़ दो, और फिर फाइनली क्या टूटा बताओ?
हाँ। हाँ जी। <laughs> गाबा। <laughs> आपका गाबा तोड़ दिया इंडिया ने, देखो बैठे बिठाए।
वाका में गावा टूट गया भाई ऑस्ट्रेलिया का, और दो सौ पचानवे रन की ये यादगार जीत याद रखी जाएगी और हमें तो बड़ा मजा आया। लेकिन क्या मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि जब डेढ़ सौ पर ऑल आउट हुए थे तब क्या आपको लग रहा था कि Team India इतना बड़ा टर्न अराउंड कर पाएगी?
हम्म
अगर आपका जवाब है हाँ, तो आप कहिए कि मैं ही नास्त्रेदमस हूं, <laughs> मैं ही पॉल ऑक्टोपस हूं, अपना नाम बदल देना।
<laughs> पॉल ऑक्टोपस रख दो अपना नाम बदल के। हाँ।
लेकिन अगर आपको क्या लगता है किस खिलाड़ी ने गेम चेंज किया? असली गेम चेंजर जसप्रीत बुमराह, वो हम जानते हैं, वो मैन ऑफ द match भी है, पर आपको क्या लगता है कि किसकी पारी ने वाकई में Team India के फॉर्च्यून्स यहां पर बदले?
हम्म
कौन है वो प्लेयर जिसने बहुत ही शानदार अपना योगदान किया? कौन इस मैच का सबसे बड़ा हीरो है?
और मैं लोगों से यह भी जानना चाहूंगा कि अगले मैच में, क्योंकि रोहित शर्मा वापस आ रहे हैं और शुभमन क्यों आ रहे हैं, क्योंकि वो कप्तान है,
हम्म हम्म क्यों <laughs> यार कप्तान तो है, पर देखो रोहित शर्मा को भी अब वो विराट कोहली जैसी एक पारी सौ आना चाहिए, अब तो आना चाहिए, अब अब बहुत
बनानी पड़ेगी। ये जो इंटेंट वाली 10 बॉल में 18 रन की पारियां ना रोहित भाई, ये बहुत हो गई।
प्लीज। <laughs>
अब ना इंटेंट में हमें मजा आ रहा है जब आप टेक टेक कर खेलते हो, जैसा केएल राहुल ने इंटेंट दिखाया, जैसा यशस्वी जायसवाल ने इंटेंट दिखाया शुरुआत में।
हाँ सही में यार 120 बॉल एक बताओ 180 बॉल है, मतलब आ, मैं पढ़ रहा था कि कितने टाइम बाद जाके शायद कितने शायद 1980 के बाद जाके कोई भी ऐसी विजिटिंग टीम आई है जिसने जिसके ओपनिंग प्लेयर ने 50 ओवर ऑस्ट्रेलिया में पर्थ में खेल दी है।
हम्म बिल्कुल
तो भाई 50 ओवर तक वो खेलते रहे ओपनिंग, शानदार करी।
नहीं। और Team India के लिए भी पहले विकेट की ये सबसे बड़ी साझेदारी है अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया इन ऑस्ट्रेलिया, और मतलब जबरदस्त तरीके से केएल राहुल को भी वो क्रेडिट मिलना चाहिए।
हम्म
जब बॉल नहीं थी, जब बॉल हिल रही थी, बॉल हिली नहीं और फट गए आते थे सब लोगों के, वहां पर केएल राहुल ने संभाला।
हम्म <laughs> हाँ नहीं फटे।
तो इस जीत के बड़े सारे हीरो हो सकते हैं। आपके हिसाब से कौन है इस जीत का सबसे बड़ा हीरो, और अगले टेस्ट मैच में रोहित शर्मा आएंगे तो कौन जाएगा और उस खिलाड़ी का नाम देवदत्त पडिक्कल क्यों होगा, ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। बहरहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। मेरा नाम है Chayan Rastogi और आप देख रहे हैं स्विच।
मेरा नाम है Prashant Kapoor. स्विच।